नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं कि आप अपने smart watch में गाना कैसे बजा सकते हैं, आप अपने smart watch से जो है music को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो हमारे पास फ्रेंड्स यहाँ पे दो तरीके के smart watch है। एक तो है हमारा smart bracelet, तो इसमें कोई भी स्पीकर यहाँ पे नहीं मिलता है, तो आप इससे केवल music को कंट्रोल कर पाएंगे, जो आपके फोन में music चल रहा है उसको कंट्रोल कर पाएंगे। तो मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि कैसे कंट्रोल करना है। लेकिन ये दूसरा smart watch है जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पे स्पीकर भी मिल जाता है और माइक भी मिल जाता है। तो इसमें आप आसानी से गाने को प्ले कर सकते हैं, कोई भी प्लेलिस्ट यहाँ पे आप प्ले कर सकते हैं, तो आपको इसमें से साउंड आ जाएगा, आपके smart watch में भी आप सुन सकते हैं गाने को, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स इसमें आप सुन नहीं सकते, सिंपली आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने प्लेलिस्ट को जो आपके फोन में चल रहा है, ठीक है। तो आपको फोन को छूना नहीं पड़ेगा, आप इससे गाने को आगे पीछे या फिर रोक सकते हैं, चला सकते हैं, तो यही कर सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन इसमें आप बिना ऐप से कनेक्ट किए ही आप यहाँ पे music को चला सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे डुअल मोड का फीचर आपको मिल जाता है। तो सिंपली आपको ऑन कर लेना है डुअल मोड को, तो आप बिना ऐप से कनेक्ट किए आसानी से चला सकते हैं music को, ठीक है। तो यहाँ से ऑन कर लीजिएगा तो आपका कनेक्ट हो जाएगा डायरेक्टली ब्लूटूथ से, और आपका smart watch एक हेडफोन की तरह काम करने लगेगा, नेक बैंड की तरह। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको smart bracelet में बताते हैं कि आप music को कैसे कंट्रोल कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको music कंट्रोल करने के लिए आपको अपने ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा, जो smart bracelet का ऐप है उससे कनेक्ट करना पड़ेगा। तो इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, सारे सेटिंग्स मैंने उस वीडियो में कवर किए हैं, तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो उसको देख के आसानी से कनेक्ट कर पाएंगे और सारी सेटिंग्स और फीचर का लाभ आप उठा पाएंगे, ठीक है। तो fitpro ऐप से मैंने सबसे पहले इसको कनेक्ट कर लिया। यहाँ पे कनेक्ट देखिए सिंबल भी आ रहा है कि आपका जो smart watch है कनेक्ट है, तो आपको कनेक्ट कर लेना है, तभी आप music को कंट्रोल कर पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने जियो सावन से एक music यहाँ पे आपके सामने ओपन कर दिया है। अब इसको देखिए मैं कैसे कंट्रोल करता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे music को ओपन कर लेना है, ठीक है। और music पे लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो music का जो है पूरा फंक्शन खुल जाएगा। तो यहाँ से आगे पीछे कर सकते हैं और यहाँ से बीच में से रोक सकते हैं। तीन ही काम smart bracelet से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपके मोबाइल में जो गाना बज रहा है, अगर होम थिएटर से कनेक्ट है तो होम थिएटर में बज रहा होगा, या फिर आपके फोन में बज रहा होगा, या फिर आपके नेक बैंड में बज रहा होगा ब्लूटूथ में, ठीक है। तो आप उसको आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको music को यहाँ पे खोल लेना है। music पे लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो music खुल जाएगा, और यहाँ पे आपको लॉन्ग प्रेस कीजिएगा, अगर यहाँ पे कीजिएगा तो देखिए बीच में बैक, बीच में कीजिएगा तो ओके हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से ऑन हो जाएगा, देखिए गाना बजना स्टार्ट हो गया। फिर से लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो रुक जाएगा, ठीक है। लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो यहाँ से गाना रुक जाएगा, आपका रुक गया। अब यहाँ से आप आगे बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे कि यहाँ पे पिंक हो गया है तो यहाँ से आप आगे बढ़ा सकते हैं, गाने को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है और गाना चेंज हो जाएगा, ठीक है। देखिए गाना चेंज हो गया। और ये इधर से आप बैक भी जा सकते हैं, यहाँ से क्लिक करके, यहाँ से क्लिक कीजिएगा तो फिर से बैक भी जा सकते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ से आप बैक भी जा सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी।
आज ही सुनिए जियो सावन पर जिहाल मिस्किन। इस सदाबहार गाने को आवाज दी है श्रेया घोषाल और विशाल मिश्रा ने।
इस तरीके से आप इसको रोक भी सकते हैं, इसमें जब बीच में लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो गाना रुक भी जाएगा। और यहाँ पे एरो का जो निशान दिख रहा है फ्रेंड्स, आपको सिंपली इस पे लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो फिर से आप यहाँ से बाहर निकल सकते हैं। यहाँ से लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो आप बाहर निकल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप सिर्फ इससे कंट्रोल कर सकते हैं, ना इसमें आप प्लेलिस्ट कोई लगा सकते हैं। और इसमें तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे स्पीकर भी नहीं मिलता कि आप सुन सकते हैं। लेकिन मैं दूसरे वाले वॉच में आप बताऊंगा कि उसमें आप कैसे अपने आप को कनेक्ट करेंगे और उससे music को कैसे कंट्रोल करेंगे। उसमें आप सुन भी सकते हैं music, लेकिन आपको प्ले तो आपको करना पड़ेगा फ़ोन में ही, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको यही बता रहा था कि आपको music को तो प्ले अपने फ़ोन में ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको डुअल मोड को ऑन करके और ब्लूटूथ को कनेक्ट कर लेना है। फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि अगर आपके smart watch का डुअल मोड ऑफ रहेगा ना तो आपका music नहीं यहाँ पे चलेगा। यहाँ पे कांट ऑपरेट विदाउट फोन का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा एरर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जब तक डुअल मोड ऑन करके अपने smart watch को कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक यही प्रॉब्लम आएगी, आपको कॉल में भी यही प्रॉब्लम आएगी और यहाँ पे आपको इसमें भी यही प्रॉब्लम आएगी। जब यहाँ पे कॉन्टैक्ट खोलेंगे तब भी आपको शो करेगा और music भी आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको डुअल मोड को ऑन कर लेना है, उसके बाद ही आप कनेक्ट कीजिएगा, तभी आपका music और कॉल का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे ऐप से कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। मैं यहाँ से आपको पहले कनेक्ट कर लेता हूँ इसको, ठीक है। ब्लूटूथ को ऑन करते हैं और यहाँ पे हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो हम यहाँ से आप पेयर करेंगे इसको, पेयर हो जाएगा और यहाँ से कनेक्ट हो गया, ठीक है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका कनेक्ट हो। सेटिंग पे आप क्लिक करके पहले चेक कर लीजिएगा कि ऑडियो का जो है ऑप्शन ऑन है कि नहीं है। अगर ये ऑफ रहेगा तो music नहीं बजेगी, ठीक है। और ऑफ इसको ऑन रखना है, ठीक है। तो ऑन रखिएगा तो आपका जो साउंड है smart watch में शो करेगा, ऑफ रखिएगा तो आपके फ़ोन में शो करेगा, या फिर फ़ोन को किसी होम थिएटर से कनेक्ट किए हैं ब्लूटूथ से और दूसरे ब्लूटूथ से कनेक्ट किए हैं नेक बैंड से, तो वहाँ पे बजेगा, ठीक है। तो हम यहाँ से अब प्ले लिस्ट को अपने ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ से music अपना ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ से आप जब क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से इसको ऑफ ऑन कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। इसको भगा भी सकते हैं, ऐड चल रहा है तो वो तो जाएगा नहीं। यहाँ से दूसरा गाना हम प्ले करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप कंट्रोल कर सकते हैं। इसको बैकग्राउंड में भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, आप दूसरा भी काम कर रहे हो। देखिए ये जो साउंड इसमें आ रहा है वो smart watch में, देखिए फ्रेंड्स ये जो साउंड आ रहा है आपके smart watch में शो कर रहा है, आपके smart watch में ये बज रहा है, ठीक है, आपके फ़ोन में नहीं बज रहा है। तो यहाँ पे smart watch में आप इसको सुन सकते हैं। कुछ इस तरीके से ये साउंड यहाँ पे प्ले हो रहा है इसमें, ठीक है। तो आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ से।
आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। जब तक आपका smart watch डुअल मोड से कनेक्ट रहेगा तब भी आप कर सकते हैं। इसको smart watch का जो ऐप है उससे कनेक्ट नहीं भी रहेगा तब भी आप यहाँ पे कॉलिंग फीचर का और music का यूज कर सकते हैं आसानी से। तो आपको यही बताना था इस वीडियो में कि आप जो कई लोग पूछ रहे थे कि कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे बजा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपके smart watch में कोई भी प्लेलिस्ट ऑन नहीं होगी, आपको फ़ोन में ही प्लेलिस्ट ऑन करना पड़ेगा, लेकिन आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं। आपका कोई भी smart watch हो, मैं दोनों में बता दिया हूँ आपको। आपका अगर स्पीकर वाला है तो आप इसमें गाना सुन भी सकते हैं, प्लेलिस्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। अपने smart watch में प्लेलिस्ट आप चला नहीं सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।